हलो दोस्तों आज हमारे सामने एक Home Theater service होने आई है Sony की है पर इस Sony original नहीं है एक copier है इसका problem ऐसा है कि इसमें डिस्प्ले में बत्ती जलता है या डिस्प्ले में भी बत्ती जल रहा है पर इसमें speaker में कोई sound नहीं नो ओडियो में है तो मैं इसका प्रॉब्लम को आपको क्लियर करके दिखाऊंगा आप वीडियो में सुरू से अंतक बने रहे हैं ओके दोस्तों मैं अभी इसको पावर प्लग ओन कर रहा हूं कि सामय की बच्चत के लिए मैं इसका बैक कावर फोल के रखता हूं इसमें एक साउंड आ गया लेकिन इसमें नो अगो तो तो मैंने इस मोबाइल से ब्लुटूट को कनेक्ट कर जिया पर इसमें मैं अभी इसको प्ले करता हूं तो यह प्ले चल रहा है यह दीख रहा ना 16, 17, 18 पर इसमें नो साउंड मैं इसका वोल्यम भी फूल कर जिया फिर भी नो साउंड मैं इसका प्रॉब्लम क्लिर करता हूं सरक्से पहले दोस्तों आपको इसका ओडियो में चेक करना पड़ेगा कि इसका आइसी ठीके के नहीं है उसके लिए पहले हाथ में हलका सा एई देखे दोस्तों इससे पता चलता है कि हमारे यह सरक्ट पीसी भी ओके अगे जाना पड़ेगा तो मैं आगे दिस्प्ले में तो पावर आ रहा पर फिर भी साउंड नहीं आ रहा वोल्यम मैंने पूर्ण किया हुआ है देखे दोस्तों यह इसका मीडिल पॉइंट है और यह आपका क्री लाइन है जो इस काड़ से आता है तो मैं इसको पहले यहां से यहां जंपर मार देंगा यह दो वायर को खोल देता हूं और मैं डारेक्ट इसमें सोल्डिंग मार दूंगा ठीक है फिर भी नौ ओडियो देख रहे ना अब मैं इसको ओडियो लाके दिखाता हूं जोस्तों ऐडियो आजिया । आप इस बटम से अगर प्रेस करना चाहेंगे न तो यह बटम से प्रेस नहीं होगा देखे फॉल्ड देखिये और कुछ यो कुछ और काम कर रहा यह मल्ली पर परपस प्रोब्लम में आ रहा है तो इसलिए इसका जो प्रोब्लम मेंộc में दिखिंगे दोस्तों तो दोस्तों में जो कहना यही है कि आपका इस अधार स्कीन में प्रॉब्लम में सिर्फ इस lotus का और यह वाये बहु हश्वी. तो आप माइक्रो स्विच और वोलियम दूनों चेंज कर दीजेगा तो आपका ये हम तेटर कम्प्लिटली ओक्य हो जाएगा हलो दोस्तो अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारा वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वेल आइकन को जरूर प्रेस कीज